पैसे की तंगी में अक्सर लोगों को पढ़ाई छोड़ते हुए सुना है, लेकिन गुटखा, सिगरेट, दारू, तमाकू, गांजा, अफीम, हीरोइन छोड़ते हुए नहीं देखा है, नहीं देखा। नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। उम्मीद करता हूं आप बहुत मस्त होंगे, खुश होंगे, मस्त होंगे, मजे करते होंगे और अपनी exam की तैयारी करते होंगे, खान पान पर विशेष ध्यान देते होंगे, हेल्दी भी होंगे और मजे कर रहे होंगे और लगन के साथ लगे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का जो एपिसोड है बहुत कमाल का एपिसोड है, जो कि Phase rule पर लाया गया है। Phase rule को शुरू करने से पहले, phase को शुरू करने से पहले, Gibbs Phase Rule को शुरू करने से पहले पहले तो कुछ टर्मोलॉजी को हम जान लेते हैं, क्या होता है phase. अरे phase नहीं जानते भाई, phase phase तो सिस्टम के अंदर तीन ही हो सकते हैं किसी भी सिस्टम में, या तो सॉलिड में हो, या तो लिक्विड में हो, या तो क्या हो, गैस में हो। किसी एक पार्टिकुलर सिस्टम में अगर देखा जाए वो क्या होगा, अगर वो सिस्टम ओवरऑल जैसे प्योर वाटर होता है तो पूरा कैसा दिखता है, लिक्विड दिखता है कि नहीं? प्योर वाटर पूरा लिक्विड होता है, तो एक ही सिस्टम में पूरा ओवरऑल क्या है उसका, एक ही phase होता है, लिक्विड phase होता है। लेकिन उस प्योर वाटर में अगर हम क्या डाल दें, कैरोसिन डाल दें, तो वाटर और कैरोसिन दो अलग-अलग phase बन जाएंगे। तो दो लेवल हो गए कि नहीं बताओ, वो दो phase हो गए। क्या हो गए, दो phase हो गए। अगर मैं कहता हूं इसी बोला जाता है, अगर ओवरऑल थ्रू आउट क्या हो सिस्टम एक ही phase में, तो phase क्या होता है हमें भी जानना है, phase क्या होता है इसे में जानना है। अगर हम वाटर में थोड़ा सा नमक डालकर उसको घोल दें तो वो पूरा जब घुल जाएगा तो सोल्यूशन होगा, तो वो भी एक phase होगा। लेकिन नमक के अमाउंट बहुत ज्यादा कर दे तो जम जाएगा और जमा हुआ पार्ट सॉलिड में दिखेगा और वाटर दिखेगा, दो phase हो जाएंगे, सॉलिड और लिक्विड। तो हम phase की बात करते हैं, अगर सिस्टम एक ही phase में है तो उसे होमोजीनियस कहते हैं, और मोर देन वन phase में है तो उसे क्या कहते हैं, हेट्रोजीनियस कहते हैं। बस वही बात है। Phase is defined as homogeneous part of system which is separated from other part by distinct boundary. बोलो करता ही नहीं। जैसे वाटर में क्या है, आ, कैरोसिन है तो वाटर अलग है और कैरोसिन अलग होता है, जो कोई एक बाउंड्री बन जाती है जो इसको अलग करती है, ठीक है। Throughout a phase all physical and chemical properties are uniform. मतलब एक phase की फिजिकल केमिकल प्रॉपर्टी कहती है यूनिफॉर्मली होती है। मतलब वाटर अगर तो वाटर अपनी प्रॉपर्टी वाटर वाली ही बताएगा, ऐसा नहीं होगा कि वह कैरोसिन का बताना शुरू कर दे, ठीक है।
और कह रहा है ए सिस्टम में भी consist of only one phase और मोर देन वन phase, मतलब वो सिस्टम जो होता है एक phase का भी बना हो सकता है, मोर देन वन phase का। वह भी मैंने बताया कि अगर हम वाटर में नमक थोड़ा मात्रा में डालेंगे तब भी वो होमो में रहेगा, लेकिन बहुत ज्यादा मात्रा में डाल देंगे तो पानी में नमक जम जाएगा, तो नमक और पानी अलग-अलग phase को इंडिकेट करते हैं। जैसे एग्जांपल में क्या है, pure liquid water is one phase system, pure liquid water एक, एक phase को शो करता है। नाउ नेक्स्ट Component क्या है, Components क्या होते हैं, Component क्या है, the number of component represented the minimum number of independent concentration variable needed to describe the component of each phase. किसी भी जैसे एग्जांपल में क्या है, a system solid ice in equilibrium with liquid water and water vapour, it involve only one concentration variable, one component. That is क्या होता है, इसको ऐसे समझ लें, ये कहना क्या चाह रहा है, ये ये कह रहा है कि जैसे मान लो ये आइस था, ये क्या है इक्विलिब्रियम में किसके साथ है, वाटर के साथ। अब फिर वाटर किसके साथ इक्विलिब्रियम में बताओ, वेपर के साथ। अब कह रहा है इसमें कितने Component होते हैं। अरे भैया किसी भी सिस्टम को उसके मतलब स्टेट को डिफाइन करने के लिए आप थ्री Component का इस्तेमाल कर सकते हैं, टेम्परेचर, प्रेशर और यहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन की मैं बात कर रहा हूं। तो यहाँ पर होता क्या है, इसमें तीन में से मिनिमम आपको क्या करने हैं, यूज करने हैं। कितने यूज आप टर्म यूज करते हैं जो इसके Component को इंडिकेट करता है। तो ये आइस, वाटर और वेपर में जो Component की बात करेंगे तो ये भी आइस में भी H2O होता है, वाटर में भी क्या होता है H2O होता है, और वेपर में भी क्या होता है H2O होता है। बोलो सब में H2O होता है, तो बताओ एक ही Component है H2O, और इसमें से क्या डिफाइन कर रहा है, टेम्परेचर। अरे भाई जब आप गर्म कर रहे हैं तभी तो आइस से वाटर जा रहा, वाटर से क्या पड़ा, वेपर पर रहा ना। टेम्परेचर एक ही आपका कंसंट्रेशन वेरिएबल इस्तेमाल किया जा रहा है। इसको आप ऐसे समझ लें कि एक ही टर्म आप इस्तेमाल कर रहे हैं, ये होता है आपका Component. डिग्री ऑफ Freedom क्या है, डिग्री ऑफ Freedom क्या बता, the number, the number of degree of freedom over variance is defined as minimum number of independent variable such as temperature, pressure and concentration, which must be specified order to describe the system completely. मतलब इन तीनों में से वह मिनिमम नंबर, तीन में से कोई एक मिनिमम नंबर दो होगा, अगर एक कांस्टेंट रखेंगे दो होगा, अगर आप कॉन्सेंट्रेशन को कांस्टेंट रखेंगे टेम्परेचर और प्रेशर होगा, टेम्परेचर कांस्टेंट रखेंगे प्रेशर बदलेगा, कॉन्सेंट्रेशन बदलेगा। उनमें से कोई मिनिमम नंबर जो क्या कर रहा हो, किसी भी सिस्टम को ऑर्डर को क्या कर रहा, डिस्क्राइब कर रहा, कंप्लीटली डिस्क्राइब कर रहा हो, उसी कहते हैं डिग्री ऑफ Freedom. ये क्या कर रहा है, जैसे अज्यूम करो a system having degree of freedom equal to one, अगर किसी भी सिस्टम का डिग्री ऑफ Freedom वन होगा उसे बोलते हैं यूनिवेरिएंट सिस्टम, यूनिवेरिएंट सिस्टम का नाम जाना जाता है। And system degree of freedom equal to two is called, यहां पर होगा बाई वेरिएंट, यहां पर यूनिवेरिएंट है, ये क्या है बाई वेरिएंट है, बैलेंस नहीं होगा वेरिएंट होगा, ये बाई वेरिएंट होगा एंड सो ऑन। फिर क्या होगा, ट्राई वेरिएंट होगा, ठीक है। Let us consider a system consisting of pure gas.
The system can be completely defined with the help of any two. मतलब जो प्योर गैस होगा उस प्योर गैस को हम कितने वेरिएबल से डिफाइन कर सकते हैं। अरे भाई सिस्टम एक सिस्टम जनरली समझ लो एक गैस है। अब गैस में क्या होता है, गैस के जितने भी लाभ पड़े होंगे जनरली क्या होते हैं, टेम्परेचर होते हैं, प्रेशर होते हैं, वॉल्यूम होते हैं। जितने भी लाभ पड़े होंगे इसमें से एक को तो कांस्टेंट रखा जाता है, नहीं बताओ, एक को कांस्टेंट रखा जाता है ना। तो जब एक को कांस्टेंट रखेंगे दो ही वेरिएबल को आप बदलेंगे कि नहीं बताओ, एक कांस्टेंट को दो बदलेंगे, जब दो बदलेंगे तो इसका मतलब ये गैस में हम दो बदलेंगे, बताओ यहाँ पे दो की बात करेंगे, एक को क्या रखेंगे, कांस्टेंट रखेंगे, तो इसका मतलब अगर एक कांस्टेंट होगा दो बदलेंगे तो वहां पे क्या होगा, यहाँ पे कितने बन जाएंगे बताओ, कितने बन जाएंगे, तो उसमें कितने आ गए, टू आ गया, कितना आ गया, टू, जिसकी वजह से क्या होता है, बाई वेरिएंट होता है। बताओ ये क्या होता है, बाई वेरिएंट होता है। कौन, प्योर गैस। प्योर गैस को बाई वेरिएंट कहा जाता है क्योंकि इसे तीन, तीन वेरिएंट में से एक को हम कांस्टेंट रखते हैं, दो को क्या करते हैं, बदलते, तो उसका स्टेट बदलता है। ये तो जनरली रहा कि ये क्या होता है, phase क्या होता है, Component क्या होता है, डिग्री ऑफ Freedom ओवर वेरिएंस। हम इन सबको चलो छोड़कर अपने मेन क्वेश्चन पर आते हैं। वो क्वेश्चन क्या है, वो क्वेश्चन क्या है, Gibbs Phase Rule है। Gibbs Phase Rule को हम पढ़ेंगे और जिसमें यही phase, Component और डिग्री ऑफ Freedom में रिलेशनशिप को पढ़ते हैं। आगे लो Phase rule आ गया, Gibbs Phase Rule आ गया। क्या बताता है, the phase rule is an important generalization which deals with the heterogeneous equilibrium. Heterogeneous equilibrium होना चाहिए, दोनों phase अलग-अलग होने चाहिए। It predict the qualitatively the effect on temperature, pressure and concentration, polyphasic equilibria. This rule was discovered by J.B. Gibbs in 1875 and known as Gibbs phase rule. इसको Gibbs Phase Rule के नाम जाना जाता है। और मैथमेटिकली क्या होता है, Gibbs Phase Rule क्या देता है, relation between component phase and degree of freedom, जिसको मैथमेटिकली हम लिखेंगे Gibbs phase rule stated that heterogeneous system in equilibrium, the sum of the number of phase and degree of freedom, sum of number of phase P plus F, ठीक है। फिर कह रहा है इक्वल टू, क्या कह रहा है, equal to number of component plus two, equal to number of component plus two. अब इसको अगर हम लोग सॉल्व करेंगे, इसको फिर लिख सकते हैं, क्या हो जाएगा बताओ, ये हो जाएगा एफ इक्वल टू, पक्षांतर कर देंगे तो क्या हो जाएगा, एफ इक्वल टू पी हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, F equal to C minus P plus two. ये हमारा फार्मूला, मेन फार्मूला होता है, ये हमारा मेन फार्मूला है। अब इस फार्मूले का हम इस्तेमाल करेंगे, यही हमारा फार्मूला है। एफ क्या होता है, number of degree of freedom होता है, और पी क्या होता है, नंबर ऑफ phase होता है, और सी क्या होता है, नंबर ऑफ Component होता है। दो क्या है, एक नंबर है, stand for the addition variable of temperature and pressure beside concentration variable. अब हम इसको कैसे जानेंगे डिग्री ऑफ Freedom किसी का कितना होता है, कितना होता है डिग्री ऑफ Freedom. तो चलो मान लो हम डिग्री ऑफ Freedom आपसे किसके लिए पूछ रहे हैं, आपको डिग्री ऑफ Freedom हम लोग पूछ रहे हैं, आपको सिंपली वर्ड पूछ रहे हैं, सॉलिड का, मान लो ये क्या है, आइस है, आइस तो सॉलिड होता है, और ये किसके साथ है, सॉलिड टू लिक्विड। हम किसका एग्जांपल पढ़ रहे हैं, वाटर का, आइस और वाटर, ये वाटर है। अब बताओ यहां पे क्या होगा, अगर मुझे इसका डिग्री ऑफ Freedom बताना है तो क्या बताओगे, बताओ इसमें कितने phase की बात हो रही है, सॉलिड और ये लिक्विड है, कितने phase है, दो phase की बात हो रही है, तो बताओ इसमें phase हमें कितने मिल गए, दो मिल गए, दो phase मिल गए। और दूसरी बात क्या होती है, Component कितने होंगे। अरे भाई सॉलिड से लिक्विड जाने के लिए टेम्परेचर का ही केवल इस्तेमाल होता है ना, और इसमें भी एस टू, इसमें भी एस टू, कितने Component हुए बताओ, एक Component हो गया। अब बताओ Freedom कितना मिलेगा, डिग्री ऑफ Freedom रख दो, तो डिग्री ऑफ Freedom जब आप रखेंगे Component कितना है, one, phase minus two plus one, यही होगा ना, सॉरी अब phase टू होगा प्लस टू हो जाएगा, प्लस टू हो जाएगा। और जब प्लस टू रखेंगे तो ये कितना आ गया बताओ, ये कितना आने वाला है, इसका आंसर आने वाला है वन, मतलब डिग्री ऑफ Freedom कितना होगा, वन होगा। मतलब इसमें केवल एक ही इस्तेमाल किया जा रहा है, वो क्या है, टेम्परेचर, एक ही वेरिएबल इस्तेमाल किया जा रहा है, टेम्परेचर, गर्म किया जा रहा है, तभी तो इधर सॉलिड से जा रहा है, लिक्विड जा रहा है। अगर चलो मान लो इससे हमें क्या मिल रहा है, हम आपको सिंपली बता रहे हैं, अगर Component बढ़ेगा, यहां से देखिए, अगर Component बढ़ेगा, Component बढ़ेगा, अगर सी बढ़ेगा तो एफ भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। बोलो बढ़ेगा नहीं? लेकिन अगर पी बढ़ेगा, ध्यान से देखें, अगर पी बढ़ेगा तो ये माइनस में है, माइनस में पी बढ़ेगा तो एफ क्या हो जाएगा, घट जाएगा। आप कहेंगे सर ये कहां से बात आ गई, अरे इसको भी देख लो, इसको भी देख लो आप, ice water vapour, ice water vapour को देख लो, किसको देख लो, आइस को देख लो, और किसको देख लो, वाटर को देख लो, और किसको देख लो, वेपर को देख लो। देख लो भाई, देख लो, आइस वाटर वेपर, इसमें पी कितने बनते हैं, कितने phase आ रहे हैं, तीन, लेकिन तीनों के Component क्या होंगे, एक होंगे। तो, तो बताओ सी कितना आया, एक आया, तो डिग्री ऑफ Freedom कितना होगा बताओ, डिग्री ऑफ Freedom कितना हो जाएगा बताओ, डिग्री ऑफ Freedom आप रख देंगे एफ इज इक्वल टू कितना हो गया, Component एक है, phase तीन है, प्लस दो है, आंसर कितना आया, एफ इज इक्वल टू जीरो। और एफ इज इक्वल टू जब जीरो होता है इसको बोलते हैं इनवेरिएंट। क्या होता है ये, इनवेरिएंट होता है, जिसका डिग्री ऑफ Freedom जीरो होता है वो क्या होता है, इनवेरिएंट होता है। इनवेरिएंट तो बताओ, इनवेरिएंट का बताओ जिसका डिग्री ऑफ Freedom क्या होता है, जीरो। जिसका वन होता है उसे यूनिवेरिएंट कहते हैं, जिसका दो होता है उसे बाइवेरिएंट कहते हैं। तो इसका मतलब जीरो, यहां पे कोई वेरिएंट का रिक्वायरमेंट ही नहीं है, मतलब आइस वाटर वेपर में कोई वेरिएंट नहीं लग रहा है, मतलब कोई डिग्री ऑफ Freedom नहीं है, कोई डिग्री ऑफ Freedom नहीं है। उम्मीद करता हूं ये एपिसोड आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये एपिसोड अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग शेयर करें, और हम आपके साथ जिससे और ढेर सारी वीडियो आपके साथ शेयर करते रहें। आप मस्त रहिए, खुश रहिए, मजे करते रहिए। फिर मिलेंगे, टाटा बाय बाय।